हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। स्वागत है आपका अपने चैनल COOK WITHANISHA में। मैं हूं आपकी दोस्त एंड होस्ट अनीशा। आज मैं आपके लिए अंगूर की बहुत ही नई रेसिपी लेके आई हूं जो कि बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही कम सामानों से बनके रेडी हो जाते हैं। तो बच्चों से बड़े तक सभी को बहुत पसंद आने वाले इस रेसिपी को बिना स्किप किए पूरा देखें। मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है अंगूर और इसको मैंने अच्छे से धो के और रख लिया है और इसको पहले हम सुखा लेंगे टिश्यू पेपर पे या कपड़े पे, किचन टॉवल पे इसको अच्छे से सुखा लें। तो अंगूर आपको जितना लेना है आप उस हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे मैंने अंगूर को रख लिया है। अब हम यहाँ पे ले लेंगे एक कढ़ाई और इसमें मैं डाल रही हूँ दो टेबल स्पून घी। और जब घी मेल्ट हो जाएगा फिर हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तो यहाँ पे देखिए घी हमारा जो है वो मेल्ट हो चुका है। तो अब जो हमने अंगूर सुखा के रखा था उसको इसमें हम इस तरह से फ्राई कर लेंगे। तो आप चाहें तो अंगूर को तोड़ के भी इसमें डाल सकते हैं या फिर आप ब्लैक ग्रेप्स का भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पे मेरे पास ग्रीन अंगूर था तो मैं उसी का यूज़ कर रही हूँ। तो इस तरह से देखिए आप इसको अच्छे से पलटते हुए इसको हमें जो है पका लेना है। तो फ्लेम को आप लो टू मीडियम ही रखें, ज़्यादा हाई फ्लेम पे करेंगे तो अंगूर एक बार में ही फट जाएगा और फिर जो है उसमें पकने का भी डर रहता है। तो आप आराम आराम से ही इसको जो है ये प्रोसेस करें। तो इस तरह से आप देखेंगे कि धीरे धीरे जो है सो जितना ग्रेप्स है वो सब फूलने लगेगा। जिस तरह से किशमिश भी फूलने लगता है ना घी में ऑयल में डालने से, उसी तरह से ये देखिए आप कलर भी चेंज होता जा रहा है और ये फूलता भी जा रहा है। तो यहाँ पे आप थोड़ा सा सावधान रहें क्योंकि कभी-कभी होता है कि कोई-कोई अंगूर जो है वो फट जाता है। तो हमने घी में इसको डाला है तो डर रहता है, तो आराम से आप इसको हैंडल करें, थोड़ा सा हट के ही रहें यहाँ से। तो ये देखिए इस तरह से हमारा जो अंगूर है वो एकदम इसका कलर जो है वो बिल्कुल चेंज हो चुका है। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी इसका कलर जो है वो चेंज हो गया है। तो अब हम इसको निकाल लेंगे, इससे ज़्यादा हमको इसे नहीं पकाना है। तो यहाँ पे मैं अंगूर को निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से हमें सारे अंगूर को निकाल लेना है, फिर हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तो अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधा कप चीनी। तो चीनी को हमें पानी में नहीं डालना है, घी में ही जो घी बच जाएगा अंगूर को फ्राई करने के बाद उसी में हमको चीनी डालना है। चीनी आप अपने अनुसार से मिठास कम ज़्यादा कर सकते हैं, हल्का सा कम कर सकते हैं, ज़्यादा कम बिल्कुल मत कीजिएगा क्योंकि कभी-कभी होता है कि अंगूर खट्टे होते हैं, उस हिसाब से भी आप मिठास कम ज़्यादा कर सकते हैं कि अंगूर खट्टे हैं तो थोड़ा मीठा ज़्यादा कर दें, या फिर अंगूर अगर मीठे हैं आपके तो ये रेशियो परफेक्ट है, फिर आपको कम या ज़्यादा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और धीरे-धीरे आप देख सकते हैं कि चीनी का जो कलर है वो चेंज होता जा रहा है। तो जब तक हमारा चीनी मेल्ट होगा हम यहाँ पे अंगूर को तोड़ लेंगे, जितना भी इसका जो डंठल है उसको हटा देना है और अंगूर को हमें इसमें से जो है सेपरेट कर लेना है। तो इस तरह से सारे अंगूर को मैं निकाल लूँगी। और उधर हमारा जो चीनी है बीच-बीच में आप उसको भी चलाते रहें। ये देखिए चीनी भी हमारा मेल्ट हो चुका है अच्छी तरह से। तो अब यहाँ मैं डाल रही हूँ आधा कप गेहूँ का आटा। गेहूँ का आटा से इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा और इसको हल्का दानेदार बनाने के लिए इसमें एक टेबल स्पून मैंने डाल दिया है सूजी, जिससे कि ये दानेदार लगे। आप गेहूँ के आटे के बदले में पूरा सूजी से भी इसको बना सकते हैं, लेकिन गेहूँ के आटे में इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो यहाँ पे मैंने गेहूँ का आटा डाल दिया और इसको हमें चलाते रहना है, बीच-बीच में आप चलाते रहें इस तरह से इसको। और यहाँ पे अब जो हमने अंगूर जो निकाल के रखा था उसको हम पीस लेंगे। ये ठंडा हो चुका है तो इसको मैं डाल रही हूँ यहाँ पे ग्राइंडिंग जार में। और इसी के साथ इसमें मैं डाल दूँगी थोड़े से काजू और बादाम। और इसके साथ मैं इसमें डाल रही हूँ दूध। थोड़ा ही दूध आप डालें पीसने के लिए और फिर इसका अच्छा सा पेस्ट बना लें। बाद में आप और दूध ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसका एक फाइन सा पेस्ट ये देखिए इस तरह से रेडी कर लिया है मैंने। और जो हमारा आटा है वो भी अच्छी तरह से भुन चुका है। तो अब इसमें हम डाल देंगे जो हमने ग्रेप्स का बना के रखा था पेस्ट दूध के साथ, वो डाल देना है और इसको लगातार चलाते रहना है जिससे कि इसमें कोई भी लम्प्स ना आए। और यहाँ पे मैंने आधा कप के बराबर दूध और ऐड किया था जो कि स्किप हो चुका है, जिससे कि अच्छे से जो सूजी है, आटा है वो फूल जाए, पक जाए अच्छी तरह से। और इसको लगातार चलाते रहना है, इसको बिल्कुल छोड़ना नहीं है अभी, नहीं तो फिर इसमें लम्स पड़ जाते हैं। तो आप इस तरह से देख सकते हैं ये जो हमारा डो है वो अच्छे से भून रहा है। तब तक हम जो है यहाँ पे एक ग्रीस करके रख लेंगे प्लेट को। आप प्लेट या फिर ट्रे किसी भी चीज़ को आप ग्रीस करके रख लें। प्लास्टिक का आप ना लें, स्टील या एल्युमिनियम का ले लें जिसमें कि हम इसको निकालेंगे बाद में। तो ये देखिए ये धीरे धीरे अच्छी तरह से भुन चुका है और जो है ये कढ़ाई छोड़ने लगा है। इसका मतलब हमारा जो डो है वो रेडी है। तो गैस को हम कर देंगे ऑफ और अब इसमें हम हमारे जो मिठाई है उसको निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी, बस इसी कंसिस्टेंसी का आपको इसको रखना है। तो अब इसमें हमें अच्छी तरह से इसको फैला लेना है। आप किसी स्टील के प्लेट में भी इसको निकाल सकते हैं।
तो इस तरह से हमें इसको स्मूथ रख कर लेना है। आप चाहे तो इसको हलवा के जैसे ऐसे भी खा सकते हैं, ऐसे भी सर्व कर सकते हैं। ये ऐसे भी बहुत ही टेस्टी लगता है गरम गरम में। और यहाँ पे मैं इसको बर्फ़ी के आकार में कर रही हूँ, तो इसलिए यहाँ पे मैं इसको सेट करूँगी पहले ट्रे में। तो इसको हम छोड़ देंगे। यहाँ पे देखिए मैंने स्मूथ कर लिया है, इसको छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। तो आधा घंटा हो चुका है, ये बिल्कुल ठंडा होके रेडी हो गया है। तो अब इसको कट कर लेंगे। आप इसको काटने से ही देख सकते हैं कि कितना स्मूथली ये कट रहा है। बहुत ही सॉफ्ट और दानेदार ये मिठाई बन के रेडी होता है। और आप देख सकते हैं कि ये प्लेट में भी बिल्कुल भी नहीं चिपका है। जो ट्रे हमने लिया है उसमें नहीं चिपका है। ये देखिए ये हट रहा है। तो बहुत ही आराम से ये बन के रेडी हो जाता है। बच्चों से बड़े तक सभी को बहुत पसंद आता है क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट बनता है। तो जिनके दांत नहीं हैं आपके घर में बुज़ुर्गों के, उनके लिए भी ये परफेक्ट जो है हमारा मिठाई बन के रेडी हुआ है। तो अभी मैं आपको निकाल के भी दिखाऊंगी कि कितने आराम से ये निकल रहा है, बिल्कुल भी ये चिपका नहीं है और बहुत ही सॉफ्ट ये बन के रेडी हुआ है। ये देखिए मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। और हमने जो सूजी डाला था ना, इसकी वजह से ये बहुत ही दानेदार बन के तैयार हुआ है। तो यहाँ पे मैंने इसको कर लिया है प्लेट और आप देख सकते हैं कितना टेस्टी, कितना लाजवाब बना है। कोई भी नहीं बता सकता कि आपने अंगूर से इस रेसिपी को बना के रेडी किया है। बहुत ही टेस्टी लगता है ये खाने में। तो फ्रेंड्स आप एक बार ज़रूर इसको ट्राई करें इस अंगूर के सीज़न में। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मेरी रेसिपी, मेरी मेहनत आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जो भी वीडियो मैं डालूं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। मेरी रेसिपी को अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़रूर से शेयर करें ताकि उनको भी ये रेसिपी बनाने का एक मौका मिल सके और मुझे भी उनका सपोर्ट मिल सके। तो मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नए रेसिपी के साथ किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए thank you for watching my video. जय माता दी।